Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं पतंजलि की Crack Heal cream का रिव्यू करूंगी और साथ ही आपके साथ कुछ टिप्स भी शेयर करूंगी जिनके यूज़ से आपको लाइफ में कभी भी फटी एड़ियों की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो क्रैक्ड हील्स होने का मोस्टली कारण ये होता है कि जब हम अपने फीट को अच्छे से मॉइस्चराइज नहीं करते तो उसे स्किन ड्राई होने लगती है और धीरे धीरे उनमें क्रैक्स आ जाते हैं। और ये क्रैक्स एड़ी पर ही नहीं आते बल्कि पूरे फुट सोल पर यानी पैर के तलवे पर ये क्रैक्स आने लगते हैं। और क्रैक्ड हील्स की प्रॉब्लम किसी भी एज में आ सकती है, चाहे आप थर्टी प्लस हो या सिक्सटी प्लस हो। और गाइस, जो ये पतंजलि की Crack Heal cream है, इससे आप बहुत जल्दी फटी एड़ियों से छुटकारा पा सकते हैं। तो पतंजलि के ऐसे कई काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स हैं जिनका रिजल्ट काफ़ी अच्छा है। तो बात करते हैं इस Patanjali Crack Heal cream की क्या प्राइस है। तो ये क्रीम 50 ग्राम की पैकिंग में आती है और इसकी प्राइस काफ़ी अफोर्डेबल है। ये क्रीम आपको 60 की प्राइस पर मिल जाती है। और इस Crack Heal cream में कई नेचुरल हर्ब्स का यूज़ किया गया है। उनमें से एक है कायाकल्प तेल। जो कायाकल्प तेल है उसे बनाने के लिए 21 हर्ब्स का यूज़ किया गया है। और कायाकल्प तेल के अलावा इसमें एलोवेरा, सरसों का तेल, बीज वैक्स यानी कि देसी मोम और भीमसैनी कपूर, गेहूं का तेल और शुद्ध सुहागा इसमें इंक्लूड किया गया है। तो अभी जान लेते हैं कि इस क्रीम को अप्लाई कैसे करना है। आप इस Crack Heal cream को दिन में दो बार तक यूज़ करें। सुबह नहाने के बाद इस Crack Heal cream को अप्लाई करें जब तक ये अच्छे से स्किन में एब्जॉर्ब ना हो जाए। और दूसरा, रात को सोने से पहले इस क्रीम को अप्लाई करें। ऐसा कुछ दिन करने के बाद क्रैक्ड हील्स की प्रॉब्लम हमेशा के लिए दूर हो जाएगी। और साथ में ध्यान रखें कि कभी भी नंगे पैर फर्श पर मत चलें, हमेशा सॉक्स पहनें। इससे कभी भी क्रैक्ड हील की प्रॉब्लम नहीं आएगी। दूसरा, रात को सोने से पहले पैरों को हमेशा क्लीन करें और फिर कोई भी मॉइस्चराइज क्रीम अप्लाई करें जो थोड़ी ऑयली हो। इससे पैर कभी ड्राई नहीं होंगे और हमेशा सॉफ्ट रहेंगे। और ये ध्यान रखें कि कोई भी फुट क्रीम लगाने से पहले पैरों को प्यूमिक स्टोन की हेल्प से जेंटली क्लीन करें, फिर ही उसके बाद फुट क्रीम का यूज़ करें। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ टिप्स और पतंजलि क्रैक हील पर दी गई इन्फॉर्मेशन। तो ऐसे ही कई हेल्थ और ब्यूटी से जुड़ी वीडियोस देखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद।